सुप्रभात नन्हे Goenkans, आपका आपकी कक्षा में स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ रहे हैं अपनी व्याकरण की पाठ्य पुस्तिका से पाठ सात। पाठ का नाम है लिंग। बच्चों, लिंग किसे कहते हैं? शब्द के जिस रूप से पता चलता है कि वे पुरुष जाति का है या स्त्री जाति का, उसे लिंग कहते हैं। उस शब्द को लिंग कहते हैं जिससे हमें पता चले कि ये पुरुष जाति का है या स्त्री जाति का। जैसे कि उदाहरण के तौर पे लड़का, लड़की, रानी, राजा, ऐसे जो शब्द होते हैं वो लिंग कहलाते हैं। अब लिंग के दो रूप हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। इसके दो रूप हैं लिंग के, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। अब पुल्लिंग देखिए बच्चों, जैसे शब्द होते हैं हमारा लड़का, बूढ़ा, राजा, घोड़ा, शब्दों से पता चल रहा है कि वे पुरुष जाति के हैं, यानी कि पुरुष जाति के हैं, इसीलिए ये शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं। जिन शब्दों से ये पता चले कि ये पुरुष जाति से हैं वो पुल्लिंग शब्द कहलाते हैं। दूसरा है हमारा स्त्रीलिंग। लड़की, बुढ़िया, रानी, घोड़ी शब्दों से आपको पता चल रहा है कि ये स्त्री जाति के हैं, यानी कि स्त्री जाति से संबंधित है, इसीलिए ये शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं। अब आप देखिए यहाँ पर लिंग है, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। ये हमारा पुल्लिंग, ये स्त्रीलिंग। पुल्लिंग में देखिए बच्चों, आदमी, आदमी का हम स्त्रीलिंग बनाएंगे अगर, वहां पर शब्द क्या आएगा? औरत। ऐसे ही देखिए यहाँ पर पता चल रहा है कि पुरुष जाति का है। ये देखिए मोर, मोर पुरुष जाति का है। अब हम स्त्री जाति इसकी बनाएंगे तो यहाँ पर बन जाएगी मोरनी, शेर, शेरनी, धोबी, धोबिन, मुर्गा, मुर्गी, दूल्हा, दुल्हन, बकरा, बकरी। ये थे हमारे बच्चों कुछ स्त्रीलिंग शब्द और कुछ पुल्लिंग शब्द। ठीक है, आप इन इनको अपनी लेखन पुस्तिका पर सुंदर लिखावट के साथ लिख लीजिएगा।